नाग को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। नाग जो है वो सांप को कहा जाता है और सांप को इंग्लिश में आप snake, S N A K E snake या serpent कह सकते हैं, S E R P E N T serpent. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि नाग पूजा और Mahashivratri जैसे धार्मिक उत्सवों में नागों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो आप कह सकते हैं snakes play an important role in religious festivals like Nag Puja and Mahashivratri. Snakes play an important role in religious festivals like Nag Puja and Mahashivratri. या अगर आप ये कहना चाहें कि भारतीय पौराणिक कथाओं में नागों को भगवान शिव के भक्त माना जाता है, तो आप कह सकते हैं In Indian mythology serpents are considered to be devotees of Lord Shiva.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।